नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपके अपने YouTube channel शिक्षा जगत के चैनल राष्ट्रहित में चैनल jaiswal coaching center पे स्वागत अभिनंदन करते हैं। दोस्तों मैं आपके साथ jaiswal sir. दोस्तों बात करेंगे CDP child development and pedagogy यानी बाल विकास शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट नंबर 14। दोस्तों 14वीं आपकी यह प्रैक्टिस सेट है। हर एक प्रश्न हर एक कंसेप्ट आपके सिलेबस एग्जाम पैटर्न पर है, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। इसके प्लस, पिछले प्रैक्टिस सेट यानी प्रीवियस प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं, आप लोगों ने अभी तक नहीं देख पाया है, पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद जो है आप पिछले प्रैक्टिस सेट यहाँ पे आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 30 महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट के 30 महत्वपूर्ण यानी 30 नंबर की क्लास, गोल्डन क्लास। वीडियो को अंत तक देखिए, 30 महत्वपूर्ण अटेंड करके जाइए। दोस्तों पहला प्रश्न स्क्रीन पर, bal Vikas का अर्थ है। दोस्तों bal Vikas का अर्थ व्यवहार में परिवर्तन होता है कि बालक के गुणात्मक और परिमाणात्मक परिवर्तन होता है, या बालक का गुणात्मक विकास होगा या व्यक्तित्व में परिवर्तन होता है। तो मेरे मेरे प्यारे मित्र, मेरे भाई बहन, मेरे शिक्षक बंधु, इसका जवाब आ चुका है कि bal Vikas का अर्थ क्या होता है, बालक का गुणात्मक और परिमाणात्मक जो परिवर-, परिवर्तन होता है यही bal Vikas का अर्थ होता है। यानी राइट ऑप्शन आपका दोस्तों सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों मेरे सभी प्यारे मित्रों को वीडियो लाइक करने के लिए। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों सिलेक्शन सर्वोपरि है, क्योंकि पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। शिक्षा में ज्ञान देती है, संस्कार देती है, सिलेक्शन की ओर ले जाती है। दूसरा प्रश्न है, bal Vikas की प्रकृति कैसी मानी जाती है? विज्ञानमयी मानी जाती है, अ-, अप्राकृतिक मानी जाती है, अनिश्चित मानी जाती है, अवैज्ञानिक मानी जाती है। तो bal Vikas की प्रकृति दोस्तों कैसी मानी जाती है, सभी लोग जानते हैं कैसी मानी जाती है, तो ये आपकी विज्ञानमयी मानी जाती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों पूछा जा रहा है कि बाल का अध्ययन, ए, bal Vikas के अध्ययन के पिता कौन है? आपके फ्रॉयड है, स्टेनले हॉल हैं, ड्रेवर हैं, डार्विन है। तो बाल अध्ययन के पिता कौन कहलाते हैं? सभी लोग कमेंट करेंगे अगर आप लोगों से पता है तो यहाँ पर स्टेनले हॉल हो जाएगा। बाल अध्ययन के पिता या जनक आपके स्टेनले हॉल माने जाते हैं। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगला प्रश्न है, bal Vikas की उपयोगिता है बाल निर्देशन में, बालकों के शिक्षण में, बालकों के स्वभाव को समझने में या उपयुक्त सभी। तो bal Vikas की उपयोगिता किसमें दोस्तों? देखिए bal Vikas की उपयोगिता जो होती है वह बाल निर्देशन में भी होता है, बालकों के शिक्षण में भी होता है और बालकों के स्वभाव को समझने में भी उपयोगिता होती है, यानी कि आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ हैं। दोस्तों ये बताइए पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता क्या होती है? सभी लोग कमेंट करेंगे। जिज्ञासा होती है, खिलौने में रुचि होती है, नवीन पद्धतियाँ होती हैं। तो पूर्व बाल्यावस्था की रुचि आप सभी लोगों को कमेंट के माध्यम से बताना है। तो राइट ऑप्शन आ चुका है दोस्तों। हम बात कर रहे हैं पूर्व बाल्यावस्था की। देखिए दोस्तों पूर्व बाल्यावस्था में एक समान रूप के स्वरूप बालक की लंबाई अगर लगभग कितना पूछा जाता है तो फोर्टी सेवन इंच होती है, ठीक है। और लगभग उनका वजन अगर, ठीक है, पूर्व बाल्यावस्था में बच्चों का वजन आपका सैंतालीस से अड़तालीस पाउंड होता है, ठीक है। और इनकी विशेषताएं हैं कि देखिए बालक में नवीन प्रवृत्तियां जैसे जिज्ञासा, सृजनशीलता, अनुकरण इत्यादि जन्म लेने लगती हैं या आपके पूर्व बाल्यावस्था से ही जन्म लेने लगती हैं। और नए रूपों में समायोजन की समस्या का सामना करता है बच्चा, कब करता है? तो आपके पूर्व बाल्यावस्था में ही बच्चा करता है, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। स्क्रीन पर प्रश्न है कि उत्तर बाल्यावस्था की विशेषता है आत्मनिर्भर होना, मित्र मंडली या समूह निर्माण, स्वतंत्र होना, उपर्युक्त सभी। देखिए राइट ऑप्शन उपर्युक्त सभी होगा। देखिए उत्तर बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था लड़कियों में अगर पूछा जाए तो छः से तेरह वर्ष तक, बालकों में छः से चौदह वर्ष तक होती है। और इस अवधि में शारीरिक परिवर्तनों की गति बढ़ जाती है, स्थायी दांत निकल आते हैं, यौन परिपक्वता का किशोरावस्था का उदय इसी अवस्था में होता है। यानी कि यौन परिपक्वता का उदय कब होता है, किस अवस्था में? किशोरावस्था का उदय किस अवस्था में होता है? तो उत्तर बाल्यावस्था में होता है। और स्कूल में बच्चे समूह बना लेते हैं इसी अवस्था में। तो स्कूल में बच्चे समूह कब बना लेते हैं, किस अवस्था में? तो आप उत्तर बाल्यावस्था में बना लेते हैं, ठीक है। और इसी अवस्था में यानी उत्तर बाल्यावस्था में बालक स्वयं कार्यों की पहल करना शुरू करता है और परिश्रमी बनने की शुरुआत करता है बच्चा उत्तर बाल्यावस्था से ही करता है। और इस अवस्था में यानी उत्तर बाल्यावस्था में वह अभाव और कठोरताओं को सहन कर लेता है। वह किशोरावस्था, किशोरावस्था की भांति क्रांतिकारी भावनाओं का प्रदर्शन कम करता है, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि bal Vikas कब संपन्न हो जाता है? बाल्यावस्था में, शैशवावस्था में, जीवन पर्यंत चलता है या किशोरावस्था में? देखिए bal Vikas कब संपन्न, देखिए संपन्नता की जब भी बात की जाती है, देखिए सभी लोग विकास की बात करते हैं। बालक का विकास, हमारा आपका विकास जो है जीवन पर्यंत चलता रहता है, लेकिन जो जीवन पर्यंत नहीं चलता है दोस्तों वह वृद्धि है। वृद्धि एक निश्चित समय तक होती है, निश्चित तय सीमा जो होती है वहाँ पर होती है, लेकिन विकास आपका जीवन पर्यंत चलने वाला संपन्नता है आपका। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों कि bal Vikas को कितने भागों में बांटा गया है। यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपका दिया नहीं गया है कि bal Vikas को इतने भागों में बांटा गया है, ठीक है, इनके अनुसार, मतानुसार, ठीक है, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। बहुत बार एग्जाम में आपके पूछे गए कि हर लाख के अनुसार बताइए, ठीक है, bal Vikas की अवस्थाएं जीन पियाजे जी के अनुसार बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो फिर आपको बताना, लेकिन अगर सिंपल सा पूछा जाए, ठीक है, तो यहाँ पर bal Vikas को तीन भागों में ही विभाजित किया गया है, ठीक है। अगर शिक्षा के दृष्टि से केवल तीन अवस्थाओं का विशेष महत्व दिया जाता है, शिक्षा की दृष्टि से अगर देखा जाए, ठीक है दोस्तों। जैसे एक क्वेश्चन भी देख लिए बन गया है कि शैक्षिक दृष्टि से bal Vikas की अवस्थाएं। देखिए शैक्षिक दृष्टि से पहली अवस्था आपकी किशोरावस्था होती है, दूसरी अवस्था बाल्यावस्था होती है और तीसरी आपकी किशोरावस्था होती है। यानी शैक्षिक दृष्टि से और bal Vikas की अवस्थाएं कितनी होती हैं, तो तीन ही होती हैं, उपरोक्त तीनों हो जाएगा, ठीक है। बाकी अन्य मतानुसार आपको याद कर लेना, कंठस्थ करना है। हर एक प्रश्न यहाँ पे देखो दोस्तों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि है। जी हाँ दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न है, bal Vikas को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? सभी लोग कमेंट करें, bal Vikas को प्रभावित करने वाला कारक। देखिए एक क्वेश्चन दोस्तों मैं बता देता हूं, आप लोग जानते हैं कि देखिए हरलाक के अनुसार विकास की अवस्थाएं पूछता है तो हरलाक ने दस दी हैं, सभी लोग जानते हैं। हरलाक के अनुसार पहली अवस्था गर्भकालीन अवस्था होती है, फिर शैशवावस्था, बचपना अवस्था, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, वयः संधि पूर्व किशोरावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, मध्यावस्था, वृद्धावस्था, ठीक है, ये हरलाक के अनुसार है, ठीक है। कोल के अनुसार भी बारह आपकी अवस्थाएं हैं, ठीक है। तो ये आपको अवस्थाएं दी गई हैं, ठीक है। लेकिन अगर सिंपल तरीके से पूछा जाए तो आपकी तीन होती हैं शिक्षा की दृष्टि से। अगला प्रश्न है, bal Vikas को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? यौन शिक्षा, बुद्धि परीक्षा, खेलकूद का मैदान या सुंदर विद्यालय भवन। तो आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं आप लोग जानते हैं कि bal Vikas को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला जो कारक होता है वह होता है कौन सा दोस्तों? खेलकूद का मैदान होता है, ठीक है। क्या हो जाएगा? खेलकूद का मैदान हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया कि bal Vikas में गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन किया जाता है, प्रक्रिया पर बल दिया जाता है, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल दिया जाता है, या उपयुक्त सभी होगा। तो दोस्तों bal Vikas में क्या होगा, कौन सा ऑप्शन यहाँ पे फिट होना चाहिए, कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए? हम बात कर रहे हैं bal Vikas की। तो देखिए bal Vikas में देखिए दोस्तों गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन bal Vikas में होता है, प्रक्रिया पर भी बल दिया जाता है, वातावरण अनुभव की भूमिका पर बल दिया जाता है, उपयुक्त सभी पर होगा, क्योंकि bal Vikas, ठीक है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया, ये सभी हो जाएगा, उपयुक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों ने अभी तक वीडियो को एक बार दिल से लाइक कर दिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों शिक्षा के चैनल को सपोर्ट करने के लिए, jaiswal sir को सपोर्ट करने के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। bal Vikas का अध्ययन क्षेत्र माना जाता है या bal Vikas का अध्ययन क्षेत्र होगा व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन, या यानी कि जो व्यक्तित्वों में विभिन्नताएं होती हैं उनका अध्ययन करना, या bal Vikas की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, या वातावरण के bal Vikas पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन। तो bal Vikas का दोस्तों अध्ययन क्षेत्र माना जाता है, सभी ये अध्ययन क्षेत्र माने जाते हैं, ठीक है। व्यक्तिगत जो विभिन्नताएं होती हैं उनका अध्ययन करना भी bal Vikas का अध्ययन का क्षेत्र माना जाता है। bal Vikas की विभिन्न अवस्थाओं का भी अध्ययन करना, वातावरण के bal Vikas पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन करना, यानी उपयुक्त सभी आपका डी ऑप्शन यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया है कि bal Vikas शुरू होता है, उत्तर बाल्यावस्था से शुरू होता है, शैशवावस्था से शुरू होता है, ठीक है, प्रसव पूर्व अवस्था से शुरू होता है या पूर्व बाल्यावस्था से होता है। तो देखिए विकास जीवन पर्यंत चलने वाली है, ठीक है, जब तक आदमी की मृत्यु नहीं हो जाती तब तक विकास चलती है और विकास शैशवावस्था से ही प्रारंभ हो जाती है। यानी कि क्या होगा, यानी कि शैशवावस्था नहीं, प्रसव पूर्व अवस्था, यानी कि प्रसव पूर्व यानी जब बच्चा पैदा नहीं होता है उससे पहले ही बच्चे का जो है विकास शुरू हो जाता है। तो प्रसव पूर्व अवस्था से विकास शुरू हो जाता है बालक या बालिका का। तो राइट ऑप्शन आपके यहाँ पर प्रसव पूर्व अवस्था हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया है, स्क्रीन पर प्रश्न है, विकासात्मक बाल मनोविज्ञान के जनक किसे माना जाता है। हम बात कर रहे हैं विकासात्मक बाल मनोविज्ञान के जनक की, फ्रायड को, ब्रूनर को, जीन पियाजे जी को, कैली को। तो जब भी आपको एक विकासात्मक शब्द आपको आए ऑप्शन पर, विकासात्मक शब्द जब आए तो बाल मनोविज्ञान के जनक किसे माना जाता है, तो आपके जीन पियाजे जी को माना जाता है। जीन पियाजे ने महत्वपूर्ण bal Vikas की चार अवस्थाएं बताई हैं। पहली अवस्था होती है मूर्त, आपकी कौन सी होती है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है। कौन सी होती है, सभी लोग कमेंट करें। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था पहली होगी या संवेदी प्रेरक अवस्था, तो सभी लोग जानते हैं संवेदी प्रेरक अवस्था जीरो से दो वर्ष। दूसरा होता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष होता है। तीसरा होता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो सात से ग्यारह वर्ष तक होता है। और चौथी अमूर्त या औपचारिक क्रियात्मक अवस्था। चार अवस्थाएं आपकी जो जीन पियाजे जी ने दी है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, खिलौने की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को, या इन सभी अवस्थाओं को खेलने के या खिलौने की आयु कहा जाता है। यह बहुत बार पूछा जाता है। तो पूर्व बाल्यावस्था की जो आयु होती है उसे खिलौने की आयु माना जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न कि बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान है। ठीक है, तो हम बात करेंगे बाल मनोविज्ञान। तो बाल मनोविज्ञान के अनुसार जो है शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान बालक का होता है, प्रशासक का होता है, अध्यापक का होता है, अभिभावक का होता है। तो बाल मनोविज्ञान नाम से ही आपको पता चल रहा है, ठीक है, चाइल्ड आपका फिजिकोलॉजी यहाँ पे जो है, तो बाल मनोविज्ञान के अनुसार जो है दोस्तों शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान क्या है, तो बाल मनोविज्ञान यानी बालक का यहाँ पे मुख्य स्थान हो जाएगा। तो आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, क्वेश्चन में ही आंसर होता है, हमें केवल समझने की जरूरत होती है। तो एक बार मेरे सभी प्यारे मित्र पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे, सदस्यता हासिल कर लेंगे, अपने परिवार में जुड़िए, ये आपका अपना परिवार है, शिक्षकों का परिवार है। अगला प्रश्न देखते हैं। शैशवावस्था में शिशु होता है। जब शिशु शैशवावस्था में होता है तो वह सामाजिक होता है, आत्मकेंद्रित होता है, संवेगात्मक दृष्टि से दृढ़ होता है यानी मजबूत होता है, या संवेगात्मक रूप में अस्थिर होता है। तो मेरे प्यारे मित्र, मेरे भावी अध्यापक अध्यापिकाएं, शिक्षक बंधु, शैशवावस्था में शिशु जो होता है वह आत्मकेंद्रित होता है। ठीक है, शैशवावस्था में शिशु कैसा होता है? आत्मकेंद्रित होता है। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। बालक पहली बार सामाजिक वातावरण में प्रवेश करता है, बचपन अवस्था में करता है, पूर्व बाल्यावस्था में, उत्तर बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में। तो यह प्रश्न दोस्तों काफ़ी बार पूछा गया है कि पहली बार जो है सामाजिक वातावरण में प्रवेश करता है तो कब करता है? तो सभी लोग जानते हैं दोस्तों, जब पहली बार बालक सामाजिक वातावरण में प्रवेश करता है वह आपकी अवस्था दोस्तों कौन सी कहलाती है? सभी लोग कमेंट करेंगे। जी हाँ, बालक पहली बार घर से अकेले सामाजिक वातावरण में प्रवेश करता है और वह स्कूल जाना शुरू करता है। यानी जब बालक पहली बार स्कूल जाना शुरू करता है तो पहली बार सामाजिक वातावरण में प्रवेश करता है, वह और कोई नहीं पूर्व बाल्यावस्था कहलाएगी दोस्तों। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगला प्रश्न है, देखिए पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। किशोरावस्था से बहुत क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो किशोरावस्था से कम प्रश्न आएंगे क्योंकि उसके जो पहचान है किशोरावस्था की सभी लोग जान जाते हैं। लेकिन पूर्व अवस्था, बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, ठीक है, बचपनावस्था, इनसे प्रश्न बनेंगे इस बार। ठीक है दोस्तों, ध्यानपूर्वक देखिएगा। अगला प्रश्न है, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है? जब बालक उत्तर बाल्यावस्था में होता है तो वह भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है? यह काफ़ी बार क्वेश्चन शायद मैं करा चुका हूं, यह क्वेश्चन रिपीट हो चुका है कि द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र में एक परिवर्तन जो है बच्चा समझने लगता है जब बालक क्या उत्तर बाल्यावस्था में होता है। ठीक है, यह उत्तर बाल्यावस्था लड़कियों में छः से तेरह और लड़कों में छः से चौदह वर्ष तक मानी जाती है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया है स्क्रीन पर। प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा जो है विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था का उपयुक्त नहीं है। बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। ऐसा दोस्तों जिसमें कौन सा ऐसा विकासात्मक कार्य है जो उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं होगा? सामान्य खेल के लिए आवश्यक शारीरिक कुशलताएं या पुरुषोचित स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना। देखिए आप लोग सभी लोग जानते हैं जो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, हमें और ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है कि विकासात्मक कार्य जो है उत्तर बाल्यावस्था के उपयुक्त नहीं होगा। तो आपका जो दूसरा ऑप्शन दिया गया है ये आपको उपयुक्त नहीं होगा, तो राइट ऑप्शन सेकंड हो जाएगा according to questions. I think दोस्तों बेहतरीन प्रश्न लाजवाब है, प्रैक्टिस सेट है। अगला प्रश्न है, bal Vikas के अध्ययन में निम्नलिखित में से किन बातों को शामिल किया जाता है? bal Vikas के अध्ययन में निम्नलिखित में से किन बातों को शामिल किया जाता है? आयु के साथ होने वाले परिवर्तनों का क्या स्वरूप होता है? बालक में होने वाले परिवर्तनों का विशेष आयु के साथ संबंध क्या होता है? या बालकों में पाई जाने वाली व्यक्तिगत विभिन्नताओं के लिए प्रकार क्या हैं? ठीक है, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं कि bal Vikas के अध्ययन में निम्नलिखित में से किन बातों को शामिल किया जाता है। चार आपके ऑप्शन स्क्रीन पर है। अब चारों में से बताना है कौन कौन सा सही है। एक दो सही है, दो तीन सही है, एक तीन सही है या उपयुक्त सभी सही है। तो राइट ऑप्शन आ चुका है, जवाब आ चुका है कि bal Vikas के अध्ययन में दोस्तों जो है आयु के साथ होने वाले परिवर्तनों का क्या स्वरूप होता है, इसको भी शामिल किया गया है। और बालक में होने वाले परिवर्तनों का विशेष आयु के साथ क्या संबंध होता है, इसको भी शामिल है। और बालकों में पाई जाने वाली व्यक्तिगत विभिन्नताओं के लिए किस प्रकार के हैं और अनुवांशिक एवं परिवेश जन प्रभाव उत्तरदायी होते हैं। ऑप्शन नंबर आपका फोर सही हो जाएगा कि ये सभी जो है आपके bal Vikas के अध्ययन में इन बातों, इन सभी बातों को शामिल किया जाता है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया है कि विकास की प्रक्रिया में जीवन मूल्यों, व्यक्तित्व, व्यवहार इत्यादि का विकास भी शामिल होता है। दोस्तों जो विकास की प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया में जीवन मूल्य, व्यक्तित्व, व्यवहार इत्यादि का विकास भी शामिल होता है। दृष्टिकोणों में, स्वभाव में, रुचि में, आदत में कौन कौन सा सही है? ठीक है, ऑप्शन दिए गए हैं आपके कि एक दो सही। तो यहाँ पे दोस्तों राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन जो जाएगा दोस्तों, विकास की प्रक्रिया में जीवन मूल, व्यक्तित्व और व्यवहार इत्यादि का विकास शामिल होता है आपके दृष्टिकोण में भी, स्वभाव में भी, रुचि में भी और आदत में भी, यानी कि उपर्युक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। आपको मैंने बताया था कि प्रत्येक थर्टी क्वेश्चन में तीन से चार प्रश्न उपरोक्त सभी वाले क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से एक क्वेश्चन आपको उपरोक्त सभी वाला नहीं होगा, आप लोग देखेंगे। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कह रहा दोस्तों आप लोगों से, प्यारा सा प्रश्न है, ठीक है, ध्यानपूर्वक स्नेहपूर्वक वीडियो को वॉच करें। अगला प्रश्न है और अंत में जरूर बताएं आज की क्लास में तीस में से आप लोगों का स्कोर कितना है दोस्तों। शिक्षा मनोविज्ञान में होने वाले मानव विकास का अध्ययन किया जाता है। तो जो आपके शिक्षा मनोविज्ञान है, ठीक है, एजुकेशन आपके जो पेडो आपके जो क्या बोलते हैं फिजिकोलॉजी में होने वाले मानव विकास का अध्ययन किया जाता है। शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, वयस्कावस्था, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? देखिए शिक्षा मनोविज्ञान में होने वाले जो मानव विकास का अध्ययन है आपका शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, इन तो, इन तीनों अवस्थाओं में किया जाता है, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न।
कि छः से ग्यारह वर्ष के आयु वर्ग के बालकों की विशेषता क्या होती है। जो जिनकी आयु छः से ग्यारह वर्ष तक होती है उन आयु के वर्ग के बालकों की विशेषता क्या होती है कि बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगम करता होता है, सीखने के लिए शिक्षकों पर निर्भर होता है, बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करते हैं, बालक सीखने में रुचि नहीं रखते हैं। तो जो बालक जिनकी आयु छः से ग्यारह वर्ष तक होती है उन बालकों की जो विशेषता होती है वह है कि बालक जो है स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगम करता हो जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया है। छः से सात वर्ष दिया गया है कि छः या सात वर्ष का बालक दूसरों के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता। जो बालक या जिनकी आयु दोस्तों छः से सात वर्ष तक होती है, ठीक है, जो बालक छः से सात वर्ष तक होता है वह बालक दूसरों के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता है, क्योंकि वह छोटा या वह बहुत छोटा होता है, क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है, क्योंकि वह कल्पनाशील होता है, क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं होता है। तो छः से सात वर्ष का बालक दूसरे के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता है। I think दोस्तों जाएगा ऑप्शन नंबर, क्योंकि बालक जो होता है जब जिसकी आयु छः से सात वर्ष होती है उस अवस्था में बालक क्या होता है, अहम केंद्रित होता है। यह भी प्रश्न आ सकता है कि बालक का अहम केंद्रित होता है छः से सात वर्ष के समथिंग आयु में, ठीक है। तो इसका रीजन यही है कि बालकों में दूसरे विचारों को स्वीकार करने योग्य नहीं होता क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है, जो करता है अपना ही मानता है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से किसकी भूमिका जो है पूर्व बाल्यावस्था में बालक के संवेगात्मक विकास हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है? इनमें से किसकी भूमिका जो है पूर्व बाल्यावस्था में, तो पूर्व बाल्यावस्था में मैंने बताया पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बनेंगे शैशवावस्था से। तो निम्नलिखित में से किसकी भूमिका पूर्व बाल्यावस्था में बालक के संवेगात्मक विकास हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण होगी? अध्यापकों की भूमिका, संगी साथियों की भूमिका, पड़ोसियों की भूमिका या माता पिता। तो मैंने बताया था पूर्व बाल्यावस्था की आयु क्या होती है, सभी लोग जानते हैं पूर्व बाल्यावस्था की आयु, ठीक है। तो जब ये पूर्व बाल्यावस्था में यानी कि तीन से छः वर्ष तक माना जाता है, ठीक है, और सभी लोग जानते हैं। और देखिए तीन वर्ष से छः वर्ष तक की देखिए बांटा गया पूर्व बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था। तो पूर्व बाल्यावस्था को तीन से छः वर्ष तक और उत्तर को छः से तेरह या चौदह तक बांटा गया है, ठीक है। तो पूर्व बाल्यावस्था यानी तीन से छः वर्ष में जब आयु होता है जिस बालक की, वह संवेगात्मक विकास के लिए वह कितने माता पिता की भूमिका वहाँ पे महत्वपूर्ण होती है। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, अधिकांश विद्वानों के अनुसार बाल्यावस्था की अवधि मानी जाती है पाँच से दस वर्ष, छः से बारह, चार से दस या दो से आठ। तो देखिए बाल्यावस्था की अवधि पूछ रहा है तो अधिकांश जो विद्वानों का मानना है, ठीक है, यहाँ पे विद्वान का नाम नहीं दिया गया है, ये दिया गया है कि अधिकांश विद्वानों का मानना है कि बाल्यावस्था की आयु छः से बारह वर्ष तक होती है। आप देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया है कि काल व ब्रूस ने बाल्यावस्था को माना है। जो आपके काल व ब्रूस हैं उन्होंने बाल्यावस्था को समस्यात्मक काल माना है, अनोखा काल माना है, मिथ्या परिपक्वता का काल माना है या जिज्ञासा का काल माना है। तो काल या ब्रूस के अनुसार दोस्तों बाल्यावस्था को जो माना गया है वह अनोखा काल माना है। ठीक है, राइट ऑप्शन आपका सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। और यह प्रश्न कई बार टीटी यानी शिक्षक भर्ती में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। अब देखते हैं अगला प्रश्न, बाल्यावस्था को मिथ्या या परिपक्वता का काल किसने कहा है? आपके रॉस ने, काल व ब्रूस ने, एन फ्रायड ने या क्रो एवं क्रो ने, यानी के एंड के ने। तो बाल्यावस्था को मिथ्या और परिपक्वता शब्द जब भी आए तो ये कहने वाले और कोई नहीं है दोस्तों, क्या हो जाएगा, रॉस ने कहा था। इनको जो मिथ्या शब्द रास नहीं आया, ठीक है, इनको मिथ्या या परिपक्वता का काल इन्होंने कहा तो इनको रास नहीं आया। ठीक है, बाल्यावस्था को मिथ्या कहते हैं ना, मिथ्या दोष लगाया यानी कि बेवजह, तो बेवजह परिपक्वता का काल किसे कहा जाता है, किसने कहा है? तो रास ने कहा। दोस्तों इनको ये बात रास नहीं आई, पच नहीं पाया, इन्होंने कह डाला। अब देखते हैं अंतिम प्रश्न इस प्रैक्टिस सेट का कि बाल्यावस्था में पाई जाने वाली प्रवृत्ति या प्रवृत्तियां हैं। ठीक है, निरुद्देश भ्रमण की प्रवृत्ति है, जिज्ञासा की प्रबलता है, रचनात्मक कार्यों में आनंद लेना या उपयुक्त सभी होगा। तो बाल्यावस्था में दोस्तों पाई जाने वाली जो प्रवृत्तियां होती हैं या प्रवृत्ति हैं वह कौन सी हो जाएंगी? तो उपयुक्त सभी हो जाएंगी। ठीक है, निरुद्देश भ्रमण की प्रवृत्ति होती है, जिज्ञासा की प्रबलता होती है और रचनात्मक कार्यों में आनंद लेना, ये सभी बाल्यावस्था में। ठीक है दोस्तों, तो ये प्रैक्टिस सेट आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तीस में से आप लोगों का स्कोर क्या है जरूर बताएं। और ऐसे ही क्लासेस देखने के लिए, इससे बेस्ट तैयारी के लिए, सिलेक्शन पाने के लिए और इस बार hundred to and one percent selection पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, सपोर्ट करें शिक्षा को, क्योंकि पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद सभी का।